कासी छेत्र में ये छेत्र का बहुत ज्यादा ही महत्तो है ब्रह्म पुदान में लिखा हुआ है कि एक समय प्रयाग राज तिवेली संगम के सरीर में कुष्ट रोग हुआ उनने ब्रह्मा का तपस्या करने पर प्रह्मा ने उनसे बोला कि आप कासी ने पंज गेंगा घाट पर पर जाके कारतिक मास में एक महिना इस्तिक निवस इस्तनान करने से आपके सरीर का जो कोड है, वो समाप्त होजाएदा, आपके सरुह में जो दाग है, कंदगी है, वो सब समाप्त हो जाएदी. और उन्होंने बोला कि जो लोग मद्ध्यानकाल में काशी छेद्र के अंदर, पंचिकंगा घाट में मर्ध्यान काल 12 बजे इसनान करेंगे उनके सारे पाप समाप्त हो जाएंगे और उनके सरीर में एक सुर्य की किरण की उत्पत्ती होगी कर दो कर दो के उपर में एक कासी काम मुख्य देविस्थान है उसका नाम है बिंदमादो का जो मंदिर है वो भगवान विष्णु का है कासी में भगवान विष्णु ने पाशि में भागवान विश्णू ने आके तपश्या किया था तपश्या करने पर खाशि की देवता का अधिकार उनको नदीकार हुआ काशी में शिव मात्व अन्यपूणा के लिए इसलिए मिल जो हमारे कासी के देवता है वो है बिन्नमादो का मंदिर ये हमारे पीछे में है इसको अनादी काल में वो मंदिर ये सामने जो मास्क आप देख रहे हैं उसमें था मगर मुस्लिम प्रियेट में जब मुस्लिम लोगों ने इसको दोस्त करके मास्क बना दिया तो ये मंदिर का जो बिक्रा है वो हिंदू क्रामणों ने उठा के सामने के बिल्डिंग में लगा दिया आज बिनमाजों का पूजा और सारा कार इसी मंदिर से होता है ये कासी की मुख्य भूमी है इसको बोलते हैं पंच गंगा घाट यहां पे पाच नदियों का संगम है थी आधी बिने, संगम में मिलने के बाद कासी को आती हैं दो नदि यहां पे सत्र मिलती जो की आज समाप्त हो गए है एक नदि का नाम है दूद पापा दूसरी नदी का नाम हे के जैडना भागवाना सुर्य के शरीर से निकलियोए किरण से प्राव्थ हुआ खिर्णा नदी और दूध भिनायक मदिर धूध कि धारह नेकलियो उस से बना दूध पापा नदी ये दोनों नदियों का संगम इसी घाट पर हुआ है इस लिए इस घाट का नाम पंच गंगा घाट बोलते हैं अब्सक्राइब करें धिए अब्सक्राइब करें तो खर जाट बोलते हैं।